How to fix Jio Security App Not Working and Not Opening Problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने Jio Security App problem यहाँ पे सॉल्व कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको भी इस तरीके का कोई भी प्रॉब्लम है, कोई भी इशू है, तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखेगा, अंत तक देखेगा, ठीक है। जो भी सॉल्यूशन होगा दोस्तों इसी वीडियो के थ्रू आप फिक्स कर पाओगे, ठीक है। जो भी सॉल्यूशन होगा इस वीडियो पर आपको मिल जाएगा। और दोस्तों मैं आपको कम से कम चार से पाँच या फिर पाँच से छः सॉल्यूशन बताऊंगा, जितने भी पॉसिबल सॉल्यूशन है मैं आपको इस वीडियो पे दूंगा और आपका प्रॉब्लम डेफिनेटली फिक्स हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों कभी-कभार क्या होता है, जब हम, आ, हमारा जो ऐप है उसको यूज़ करते हैं हमारे डिवाइस में, ठीक है, काफ़ी लंबे ड्यूरेशन से अगर हम यूज़ करते रहते हैं करते रहते हैं तो उस ऐप का जो डेटा साइज़ है वो इंक्रीज़ हो जाते हैं। इंक्रीज़ होने के साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे हमारे जो बग का प्रॉब्लम है वो भी क्रिएट हो जाते हैं, ठीक है। तो बग इशू और ये सारे प्रॉब्लम्स मिक्सअप हो जाने की वजह से ऐप मिसबिहेव करते हैं और इस तरह का प्रॉब्लम आते हैं। तो अभी इसको कैसे फिक्स कर सकते हैं, आइए मैं आपको इस वीडियो में बता देता हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आपको सबसे पहले करना क्या होगा, मोबाइल को रिस्टार्ट करना होगा, ठीक है। रिस्टार्ट करके आपको क्या करना है, रिसेंट बटन पे क्लिक करना है, सारे ऐप को क्लोज़ कर देना है। ऐप को क्लोज़ करने के बाद एक बार चेक करके देखें, अगर प्रॉब्लम सॉल्व होते हैं तो ठीक है, अगर नहीं होते तो आपको जाना है प्ले स्टोर में और सर्च करना है Jio Security App. Search करने के बाद में आपको इस ऐप का अपडेट चेक करना होगा। यदि आपको यहाँ पे अपडेट दिखाई देते हैं तो आपको अपडेट कर देना है, क्योंकि अपडेट से आपका ऐप का जो बग प्रॉब्लम है वो सॉल्व होगा, एप्लीकेशन पे जो मिसबिहेव हो रहा है उसका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, आपको मिलेगा लेटेस्ट अपडेट, ठीक है। तो इस तरीके का यहाँ पे सब कुछ आपको मिल जाएगा और सभी सॉल्यूशन अपडेट में ही होते हैं। तो अपडेट करके देखें, उसके बाद make sure to restart your phone, mobile को रिस्टार्ट कीजिए, उसके बाद चेक करके देखिए कि आपका प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है या नहीं हुआ है। किसी किसी का प्रॉब्लम इतना में सॉल्व हो जाता है, किसी किसी का नहीं होते, ठीक है। तो दोस्तों अगर आपको अभी भी प्रॉब्लम आ रहा है तो दोस्तों आपको जाना है नेक्स्ट सॉल्यूशन पे, ठीक है। तो नेक्स्ट पे दोस्तों आपको क्या करना होगा, आपको फॉलो करना होगा आपकी सेटिंग। सेटिंग पर जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है अपना ऐप एंड नोटिफिकेशंस। तो दोस्तों ऐप एंड नोटिफिकेशन की जगह पर आपको manage app, install app, app manager, app management करके आपको अपने एंड्रॉयड डिवाइस के अंदर पे मिल सकते हैं। तो आप इसको एक बार चेक करिए अच्छे से और जाइए, ठीक है। और यहाँ पे आपको सर्च करना है अपना Jio Security App को, उसे सबसे पहले कर देना है force stop, okay, and then आपको जाना होगा स्टोरेज एंड कैश के अंदर पे। यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको क्लियर स्टोरेज कर देना है, उसके बाद ओके कर देना है। ओके करने के बाद दोस्तों इसका स्टोरेज क्लीन हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद आपको सारे परमिशंस अलाउ देना है, जैसे कि ये हो गया कैमरा का परमिशंस, कंटेक्ट्स हो गया, उसके बाद फाइल एंड मीडियाज, ठीक है, एंड देन लोकेशन आप अलाउ कर दीजिए और फ़ोन इसको भी अलाउ कर दीजिए। तो अलाउ करने के बाद दोस्तों आपको नीचे मोबाइल डेटा एंड वाईफाई के अंदर पे जाना है और सेटिंग यहाँ पे कुछ इस प्रकार का होगा। बैकग्राउंड डेटा आपका इनेबल है तो एक बार डिसेबल करके इसको इनेबल कर दीजिए। उसके बाद अगर आपके मोबाइल पे लिखा हुआ है disable wifi, disable data uses, तो इस सेटिंग को बंद करके ही रखिए, ठीक है। अगर आपके मोबाइल पे सिंपली लिखा हुआ है यहाँ पे wifi and data uses only, तो आपको यह सेटिंग ऑन करना होगा। तो अकॉर्डिंग आपके जो यहाँ पे मोबाइल सेटिंग है उसके हिसाब से ही आपको सेटिंग अप्लाई करना होगा, ठीक है। तो ये कर लेने के बाद दोस्तों आपको डिवाइस रिस्टार्ट कर देना है। डिवाइस रिस्टार्ट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे चेक करके देखना है कि आपका प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है या नहीं हुआ है। तो इतना में दोस्तों प्रॉब्लम सॉल्व हो जाना चाहिए। अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं तो दोस्तों अच्छी बात है। अगर आपको फिर भी प्रॉब्लम आते हैं इतना सॉल्यूशन करने के बाद भी, तो आपको सिंपली जाना होगा अपने प्ले स्टोर के अंदर पे, ऐप को दोबारा से सर्च कर लेना है Jio Security, एंड देन दोस्तों आपको यहाँ पे अनइंस्टॉल बटन दिखाई दे रहा होगा, तो यहाँ पे क्लिक करना है, अनइंस्टॉल कर देना होगा ऐप को। अनइंस्टॉल करने के बाद दोस्तों डायरेक्टली इसको इंस्टॉल नहीं करना है, वरना दोस्तों आपको वही सेम प्रॉब्लम हो सकते हैं, ठीक है। तो आपको क्या करना होगा, सेटिंग पर जाके अपने मोबाइल के जो सॉफ्टवेयर है वो अपडेट करना है। उसके लिए आपको सिस्टम पर जाके सिस्टम अपडेट या तो फिर सॉफ्टवेयर अपडेट लिखा हुआ आएगा आपके मोबाइल पे, तो जाके अपडेट कर लीजिएगा अपने मोबाइल के सॉफ्टवेयर को। जैसे ही आप अपडेट करोगे आप यहाँ पे बैक कर लीजिए, ठीक है। अपडेट करने के बाद आपको सॉफ्टवेयर इंस्टॉल भी करना होता है, तो वो सारे प्रोसेस को कर लीजिए। उसके बाद आपको प्ले स्टोर में जाना है और दोबारा से री इंस्टॉल कर लेना है अपना Jio Security App को, ठीक है। तो ये ऐप दोस्तों आपको काफ़ी काम आने वाला है। तो इस तरीके से सॉल्यूशन होगा। अगर ये ऐप में आपको प्रॉब्लम दिखाई दे रहा है, प्रॉब्लम आ रहा है, तो आप सिंपली इस सॉल्यूशन को फॉलो कीजिए, ऐप को फिक्स कीजिए, आपका ऐप अच्छे से काम करना शुरू करेगा, ठीक है। तो यही था दोस्तों Jio Security App के रिलेटेड सॉल्यूशंस। इस ट्रबल शूटिंग प्रोसेस की मदद से आप कम्प्लीटली अपने ऐप को जो है फिक्स कर पाओगे। और उम्मीद करते दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.